नेक्स्ट है हमारे पास एप्लीकेशन ऑफ मल्टीप्लेक्सर। एप्लीकेशन क्या है मल्टीप्लेक्सर की, हमारा मल्टीप्लेक्सर कहाँ पे यूज़ होता है। देखो हमारा मल्टीप्लेक्सर एक तो as a data selector use होता है। डाटा सिलेक्टर का मतलब कि हमारे पास कि हम बहुत सारी इनपुट देते हैं और उसमें से एक ही आउटपुट को वो सिलेक्ट करता है, तो इसे हम बोलते हैं डाटा सिलेक्टर। दूसरी चीज़, हमारा मल्टीप्लेक्सर किस लिए यूज़ होता है, डाटा एक्विजिशन सिस्टम के लिए। डाटा एक्विजिशन सिस्टम में हमारे पास क्या होता है कि डाटा एक्वायर करता है, वो अलग-अलग जगह से डाटा को इकट्ठा करके लेके आता है। ये हमारा और यूज़ होता है डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर में, कि डिजिटल से अगर हमें एनालॉग के फॉर्म में कन्वर्ट करना है तो उसमें भी हमारा मल्टीप्लेक्सर यूज़ होता है। और हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, to minimise the number of connection. Connection मतलब कि हमें बहुत सारी तारें ना लगानी पड़े। सोचो अगर तुम्हें मतलब ये मल्टीप्लेक्सर ना होता कि तुम्हें बहुत सारी इनपुट है और उसके अकॉर्डिंग एक आउटपुट चाहिए, तो तुम्हें बहुत सारी वायरिंग की प्रॉब्लम हो जाती, बहुत सारी वायरिंग हो जाती। तो अगर हम मल्टीप्लेक्सर यूज़ करेंगे तो उस केस में हमारे पास कनेक्शन क्या हो जाएंगे, <coughs> कम से कम हो जाएंगे। एक लास्ट एक लास्ट एप्लीकेशन है, it is used for simplification of logic design. Logic design मतलब कि, आ, जो भी हमारे लॉजिक एंड और गेट लॉजिक्स हैं उनको ये फर्दर और सिंप्लीफाई कर रही है। ओके।